नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने बनाया था ये एक मिनी क्रिकेट बैट और इसका पूरा एक की चेन बनाया था अपनी नई बाइक की चाबी के लिए। अब यार हाँ बनाया था तो क्या हो गया, तो हुआ कुछ नहीं यार, ये तो बन गया। अब जहाँ पे ये चाबी लटका में थे हम इस तरीके से, वहाँ पे यार एक और चीज़ मिली मुझे। ये देखो यार, ये क्या है गाइस, ये है एक और चाबी, इसके साथ एक और चाबी जो दी थी, दो चाबी आती है नहीं। तो अब यार उस वाली जो चाबी का तो सोल्यूशन हमने कर दिया था, इसमें ये वाला डाल दिया था बैट वाला की चैन बना के, लेकिन जो ये वाली है दूसरी वाली, इसके साथ तो अभी भी यही पुराना वाला गाइस बोरिंग सा पड़ा हुआ है, जिस पे अपना इन्होंने नंबर वगैरह सब सोप का लिख रखा। तो अब इसके लिए क्या करें, तो मैंने सोचा कि चलो यार इसके लिए भी एक मस्त सा की चैन बना देते हैं। तो अब वो किस चीज़ का बनाऊँ, अब यार ये बैट तो ये रहा हमारा, ठीक है, अब इसके लिए एक बॉल भी तो चाहिए। तो चलो यार एक बॉल वाला मिनी बॉल बनाते हैं और उसका जो है ना उसका गुच्छा भी बना देंगे, जैसे कि हमने ये अपने बैट का कर दिया था, फिर बैट बॉल का पूरा कंप्लीट कॉम्बिनेशन भी बन जाएगा। तो देखते हैं किस तरीके से बनता और इस बैट के साथ कैसा लगेगा इस दोनों का जोड़ा। स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेट्स गो। अब यार इस की चेन को बनाने के लिए जो भी टेम्पलेट वगैरह चाहिए या नाप ऊप की जरूरत है वो सब तो मैं वीडियो में बताऊंगा ही। बहरहाल टेम्पलेट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लेना, ठीक है। तो चलो अब आते हैं मैच पर।
तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा टेम्पलेट का प्रिंट आउट, इस पर डिज़ाइन बना हुआ है, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं। और हमें चाहिए एक फ्लेक्सिबल कार्डबोर्ड। ये देख सकते हो ये वही वाला है जो मैंने पिछली वीडियो में अपने बैट को बनाने के लिए यूज़ करा था, तो यही काम कर जाएगा। अब जो ये पेपर है इसके ऊपर हमारे दो डिज़ाइन बने हुए हैं छोटे छोटे से, तो इन्हें काट लेना है। अभी मैं एकदम बाहर बाहर से काट रहा हूँ, एकदम पूरा डिटेल में नहीं काट रहा, वो हम बाद में काटेंगे। तो अभी मोटा मोटा मैंने इस तरीके से काट दिया और ये हमारे दोनों डिज़ाइन निकल चुके हैं। अब इन्हें क्या करना है, ये जो हमारा कार्डबोर्ड था इसके ऊपर चिपका देना है। देख सकते हो इसी में काम चल रहा था तो मैं इसीलिए इसे यूज़ कर रहा हूँ। इसे चिपकाने के लिए मैं फेविस्टिक यूज़ कर रहा हूँ, फेविकोल भी यूज़ कर सकते हो, फेविकोल भी काम कर जाएगा, बस चिपक जाना चाहिए। अब दोनों पेपर को मैंने जो है ना इस कार्डबोर्ड के ऊपर अच्छे तरीके से फेविस्टिक से चिपका दिया है और चिपकने के बाद अब हमें इसे काटना है। तो काटने के लिए भी पहले मैं गाइस एकदम बाहर बाहर की बाउंड्री काट रहा हूँ, इसके बाद अब काटेंगे इसे डिटेल में। देख सकते हो कुछ ऐसा हमारे डिज़ाइन है दो। हम जनरली अपने जो बॉल वाला शेप बनाते हैं ना उसके लिए यूज़ करते हैं। अब क्या करना है, इसे पलट के इसके दूसरी साइड में सेलो टेप, सेलो टेप कह रहा हूँ यार, मतलब ट्रांसपेरेंट टेप लगा देना है गाइस, सेलो कंपनी का नाम है। तो देख सकते हो मैंने अच्छे तरीके से दोनों पीस के ऊपर टेप लगा दिया है। अब टेप लगाने के बाद अब इसकी करेंगे कटिंग। अब कटिंग के लिए मैं कटिंग नाइफ यूज़ कर रहा था, लेकिन यार इसमें इतनी बारीक है जो कि मुझसे कट नहीं रही थी, तो इस वजह से मैंने बाद में कैंची का यूज़ करा। कैंची से सही कट रहा था, तो इसलिए कैंची से जो है ना जितना भी हमारा जिस तरीके का डिज़ाइन बना हुआ है पूरा काटते जाना है और दोनों डिज़ाइन को काट लेना है। तो चलो यार काटते हैं इतने। और मैंने इस तरीके से अपना बैट भी बनाया था पिछली वीडियो में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के बाद वो देख लेना, आई बटन में लिंक मिल जाएगी। यार हम एक से एक क्राफ्ट डालते हैं अपने चैनल पे, तो चैनल को विजिट भी कर सकते हो। तो देख सकते हो सारे जो पूरा कटिंग होने के बाद अब हमें क्या करना है, इन्हें एक एक पीस को इस तरीके से फोल्ड करके जो है ना टेप से चिपकाते जाना है। मैं यहाँ पे वाइट टेप यूज़ कर रहा हूँ और बाद में इस पर फेविकोल या तो फिर सुपर ग्लू लगा के इसे अच्छे तरीके से मजबूत करते जाना है। तो इसी वजह से मैंने पहले इसमें जो है ना टेप लगा दिया था अंदर की साइड में, ताकि बाद में दिक्कत ना हो। और एक टेप जो है हमारे टेम्पलेट के साथ ही कट भी गया था उसी शेप में। तो देख सकते हो पूरे जब चिपकाते जाओगे ना आप शेप, तो हमारा एक इस तरीके का जैसे आधी बॉल होती है कटी हुई वैसा बन जाएगा। और इसी तरीके से जो दूसरा वाला है हमारा पीस, उसे भी सेम तरीके से चिपकाते जाना है। थोड़ा सा टाइम लेना, आराम आराम से चिपकाना, चिपक जाएगा। थोड़ा सा बारीक तो है यार काम इसमें। तो देख सकते हो दोनों चीज़ लग बनने के बाद हमारे ये ऐसे जोड़ देंगे, बन गई बॉल। लेकिन नहीं यार, अभी तो काम शुरू हुआ है। अब चाहिए हमें एम सील और इस तरीके का पुराना कोई आपके पास पड़ा हो ये चाबी में डालने का वो, और एक छोटी सी डंडी। इसकी जगह पे यार डंडी भी ले सकते हो, कुछ भी ले लेना, मतलब इस तरीके की चाहिए पतली सी। अब चलो एम सील को मिक्स करते हैं और एम सील को गाइस पूरी दस रुपये वाली एक साथ पूरी मिक्स कर लो, एक एम सील लग जाएगी। और मिक्स करने के बाद जो हमारा ये डिज़ाइन बनाया था हमने अपनी बॉल का, इसके अंदर हमें अपनी एम सील को भर देना है। तो सबसे पहले एम सील को दो भागों में बांटो, उसके बाद एक में भर दो, अच्छी तरीके से भरना, ठीक है। और उसके बाद दूसरे में थोड़ी सी मैंने बचा ली थी, लेकिन बाद में गाइस धीरे धीरे करके पूरी कर दी। अब पूरी दोनों पीस में हमारी एम सील जो है ना अच्छे तरीके से भर चुकी है। अब इन्हें सिंपल ऐसे लगाएंगे और हमारी बॉल लग जाएगी। लेकिन अभी यार इसमें हमें कुंदा भी लगाना है जिसमें हम अपनी चाबी को डाल लेंगे। तो ये रहा हमारा वही, और साथ में जो हमारी डंडी है वो भी मैंने थोड़ा जो है ना थोड़ी सी पतली कर ली थी, ज़्यादा मोटी हो रही थी। तो इसमें अपनी इसे अपनी चैन में डाल के इस तरीके से सीधा, और फिर जो हमारा ये बॉल थी आधी जिसमें हमने अपनी एम सील भरी है, इसमें कुछ इस तरीके से गाइस गाड़ देनी है। और इसके बाद इसके ऊपर से जो हमारा दूसरा वाला पीस था उसे रख के बंद कर देना है और अच्छे तरीके से चिपका देना है। देख सकते हो गोल शेप, आप ध्यान देना कि पूरा गोल हो रहा है कि नहीं। अपनी तरफ से गाइस मैंने तो पूरी कोशिश करी थी। अब जहाँ से ये चैन निकल रही थी वहाँ पे मैंने थोड़ा सा कट लगा दिया, पेपर को काट दिया था और उसके बाद पूरा चिपका दिया अच्छे तरीके से। जहाँ जब मुझे लगा कि बॉल अच्छे तरीके से अपनी शेप ले चुकी है, फिर मैंने इसे थोड़ी देर तक सूखने के लिए रख दिया। अब गाइस इतने हाथ धो लेता हूँ, ज़्यादा हाथ वैसे ख़राब भी नहीं हुए थे, लेकिन एम में कभी कभी पूरा काले पड़ जाऊँ। जब मैंने पिछली बार बैट बनाया था तब हो गए थे। तो चलो अब हमारी बॉल जो है ना सूख चुकी है ऑलमोस्ट। अब जो इसके ऊपर हमने अपना कवर लगाया था उसे हटा देना है, जो भी हमने सांचा बनाया था अपनी बॉल के लिए। अब यार ये सांचा मैं सोच रहा था गाइस एक पीस में हट जाए, लेकिन ये किस्तों में हटा। मेरे कोशिश करने के बावजूद भी आ ही नहीं पाई वो फील, लेकिन किस्तों में हट गया, लेकिन हट गया एकदम बढ़िया तरीके से। ये देख सकते हो एकदम गाइस एकदम हटता चला गया और बॉल की जो है ना शाइनिंग मार रही थी अंदर से, पूरी एम सील की है, टेप वगैरह सब जो है हमारा इसके साथ ही उतर गया।
और शाइनिंग देखो यार, एकदम फिसलन हो रही बॉल पे, ऐसा लग रही है एक तरफ से शाइनिंग। तो इस तरीके से पूरी हमारी बॉल का डिज़ाइन पूरा निकल आया था, लेकिन अभी भी जो है ना इसमें थोड़ी बहुत जो है दरारें वगैरह और कुछ कुछ रह गया था, तो वो मैंने चाकू से साफ़ कर दिया। और जो थोड़ी बहुत दरारें वगैरह थी उसे थोड़ी सी एम सी मिक्स करके और उससे जो है कवर कर दिया। और उसके बाद गाइस कवर करने के बाद एक बार और इसे थोड़ी देर सुखा लिया, और सुखाने के बाद फिर मैंने इसे सैंड वगैरह कर दिया सैंड पेपर से। और सैंड वगैरह करने के बाद हमारी बॉल का जो पूरा शेप था वो पूरा अच्छे तरीके से बन गया था। ये देख सकते हो हमारी बॉल रेडी हो चुकी है यार, क्या ही मस्त लग रही। तो अभी हमारा काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, लेकिन अभी इसमें मेन काम है वो है कलर। तो चलो अब करते हैं इसमें कलर। तो मैं बना रहा हूँ रेड कलर की बॉल, चाहे तो वाइट भी बना सकते हो। अब पहले मैं इसमें वाइट कलर कर रहा था, वो मैंने इसे एक बेस कोट देने के लिए करा था, वा-, वाइट बॉल नहीं बना रहा मैं। और इसके ऊपर से करूँगा मैं रेड, ताकि रेड की जो है ना शाइनिंग एकदम अलग ही निकल के आवे। वैसे अगर आपको वाइट बॉल पसंद है तो वाइट बना लेना, कोई दिक्कत नहीं है। और वाइट के ऊपर जो, जो हमारी सीम बनेगी ना बॉल की, वो ब्लैक कलर की बना देना। तो मैं ये रेड बना रहा हूँ, तो रेड के ऊपर वाइट कलर की बनाएंगे। तो सबसे पहले तो मैंने जो है अच्छे तरीके से रेड की जो है ना दो लेयर चढ़ा दी कलर की, और पूरी बॉल को अपना लाल कर दिया। उसके बाद मैं इसकी जो ये सीम बना रहा हूँ, सिलाई जो लगी रहती है वो उसका डिज़ाइन बना दिया कलर से ही। अब जो है मैंने बीच में बनाई थी ना, ये मैंने गलत बना दिया यार, ये साइडों वाली सिलाई थी रह बॉल में, ये बीच वाली बाद में मैंने ध्यान दिया, तो उसके बाद मैंने जो है ना इस बीच वाले के ऊपर से एक लाल कलर कर दिया, तो ये मिट गई थी, देख सकते हो। और बाकी हमारा बॉल का डिज़ाइन जो बना था वो एकदम धांसू बना है, देख सकते हो यार। बॉल इस तरीके से हमारा पूरा की चैन बन चुका है बॉल का। तो चलो अभी से अपनी चाबी में डाल देते हैं यार, और इसका जो पुराना वाला गुच्छा था उसे हटाओ जल्दी, और इंतज़ार नहीं हो रहा। तो देख सकते हो इस तरीके से हमारे जो क्रिकेट बॉल का की चैन है वो बन चुका है, एकदम बढ़िया लग रहा है। आप बताओ कैसा लग रहा है। और ये रहा हमारा दूसरा वाला जो हमने अपना बैट वाला बनाया था, वो भी हमारे पास ही है, ये देख सकते हो।
तो फ्रेंड्स देख सकते हो कि हमारा बॉल वाला जो गुच्छा है वो बन चुका है, और बैट वाला तो, तो ये था ही। अब भी तो लग रहे हैं दोनों का इस कॉम्बिनेशन पूरा कंप्लीट। अभी ये वाली चाबी अभी स्टोर में रखी जाएगी, ये वाली तो यूज़ होगी। बहरहाल कभी किसी वजह से बैट हमारा खोया गया तो हम बॉल से अपना जो है गुजर बसर कर लेंगे इतने। बहरहाल ये खेलने के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। तो फ्रेंड्स चलो इसे टेस्ट करके देखते हैं कि किस तरीके से हमारा की चैन लग रहा है। और उसके बाद इस चाबी को रख दूंगा तिजोरी में सिंगवा के, या तो फिर मम्मी को दे दूंगा, और इतने बैट काम कर ही रहा है हमारा। तो चलो तो फिर। तो गाइस ये तो अपने दोनों ही गुच्छे एकदम टॉप लग रहे। बॉल इसमें डाल दी, बैट यो रहा, बैट को यो टंगा दिया, लो यार अभी के लिए ठीक है। ओह कौन याद कर रहा है यार।
तेरी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। ये बॉल आप रखने का नंबर आ चुका है बस, क्योंकि चाबी तो एक ही यूज़ होएगी बैट वाली यार, क्योंकि मुझे बैटिंग पसंद है वैसे भी यार, बॉलिंग में कौन थका इतना। तो फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके पास कुछ और आइडिया हो तो वो कमेंट में लिख देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते। थोड़ा आराम से यार।